हाई गाईज दिस जंकी तहन्री वाचिंग टेकिट नाइन ओफिसल यूटूब चैनल तो गाईज आज की इस फीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप इंस्टागाम पे बिना पासवर्ट के अपने आईड को लॉग इन कर सकते हैं माली जै कोई भी आपका अचाउणट है इंस्टागाम पर और आप उसका पासवर्ट भूल चुके हैं आपको नहीं पता है कि क्या आपने उसका पासवर्ट रखा हुआ था तो उसको कैसे लॉग इन कर सकते है उस अकाउँट को तो उसको लॉग इन करने का एक ही रास्ता होत तो उसका जो OTP होता है, वो या तो हमारे email पर आएगा, या फिर हमारे phone number पर message के दुरू आएगा, तो उसके लिए वो होना ज़रूरी है, लेकिन आज की इस video में बात करेंगे, कि हमें ये भी नहीं बता है कि उसका email क्या है, और उसका mobile number क्या मैंने डाला हुआ था, तब उसक काफी interesting है, प्लीज वीडियो को लास्त तक जोड़ देखना, अगर आप स्किप करते हो, तो हो सकता है, ये trick आपको समझ में ना आए, तो उससे पहले आपको बता दो कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो कले जगा साथ में बैल आइकिम को भी प्रेस करक आपको मिल जाएगा, तो चलते हैं मोबाइल स्किन पर आपको बताते हैं कि क्या वो trick है, इस trick में हमको क्या करना है, जिसे हमारा password recover हो सकता है, बिना mobile number और बिना email address के, तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपना Instagram open कर लेना है, open जैसे ही कर लिए तो कोई भी ID कर और login है, तो उसको log out कर दे, log out करने के बाद कुछ ऐसा interface आपके समने नजर आ जाएगा, यहाँ पर आपको नीचे में दो option में जाता है, एक switch account को और दूसरा sign up का, तो यहाँ पर हमको पहले बाले option, switch account बाले option पर क्लिक करना है, इस पर जैसे ही क्लिक करोगा तो यहाँ पर आपको अपन पर बूल चुके हैं, और हमारे password को recover करना है, और इसके बाद हमें login करना है, तो password recover करने के लिए यहाँ पर आपको नीचे, login के नीचे, forget your login detail, get help sign in, वाले option पर आपको click कर देना है, इस पर जैसे ही क्लिक करोगा तो next window आएगा, यहाँ पर आपको अपना username, या फिर email, या फि पर आपने password को recover करने के लिए, लेकिन आपको पता है कि हमारे पास ना ही email है और ना ही phone number है, तो हम अपने password को कैसे recover करेंगे, यहाँ पर आप अपना username डाल सकते हैं, तो हम यहाँ पर अपना username डाल देते हैं, तो तीनों में से कोई एक होना जरूरी है, तो username आप सभी को पता डाल दिया है, डाल इक बाद next बाले option देए, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर next विंडियो आगा, यहाँ पर आपको अपना profile picture दिख जाएगा, और इसके साथ ही तीन option दिख जाएगा, यहाँ पर पहला option है send an email, दूसरा option है send an SMS, और हमारे पास receive होगा, लेकिन यहाँ पर तीसरा option है login with facebook, अगर आपके यह option नहीं सू कर रहा है आपके सामने, तो आपने उसको connect नहीं किया होगा, यानि अपने facebook को अपने instagram से link नहीं किया होगा, अगर आपको नहीं पता है कैसे link होता है, तो उपर आई button में वीडियो का link पिल होगा, यहाँ पर आपको click कर देना है login with facebook, इस पर जैसे click करोगे तो यहाँ पर next window आएगा, और वहाँ पर आपसे नया password पूछा जाएगा, तो आप अपने हिसाब से new password वहाँ पर डाल दीजेगा, अपना password फिल कर देना है, new password जो भी आपको रखना है, तो दोनों में डालन आने के लिए इसको log out कर चुका हूँ, यहाँ पर आप देशेते दोनों password जैसे ही डालोगे, उपर में tick का option आपको click कर देना है, उसके साथ ही आपका ID login हो जाएगा, तो I hope आज का वीडियो आपको काफी पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज वीडियो को like जरूर कर दे आपको मिल जाएगा, तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्रिक के साथ, तब तक लिए थाने बाद,